Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में। फ्रेंड्स, इस वीडियो क्लास में मैं डिस्कस करूंगा कि SSC के सभी एग्जाम्स में आपको क्लोज टेस्ट को किस तरीके से सॉल्व करना है। और यहाँ पर मैंने एक रियल क्लोज टेस्ट दिया है। ये cloze test SSC CHSL exam 2017 में पूछा गया था, ठीक है। तो ये एक रियल क्लोज टेस्ट है और क्लोज टेस्ट में काफ़ी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है, तो ये मैं डिस्कस करूंगा और पूरा आपको बताऊंगा कि कैसे क्लोज टेस्ट को करना होता है। अब देखिए, ये CHSL लेवल का एक क्लोज टेस्ट है और 5 क्वेश्चंस हैं इसमें। जैसे टीयर 1 में तो एक ही क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, मतलब एक क्लोज टेस्ट नॉर्मली पूछा जाता है, लेकिन टीयर 2 में काफ़ी सारे 4 या 5 क्लोज टेस्ट आपसे पूछे जा सकते हैं। तो क्लोज टेस्ट काफ़ी स्कोरिंग होता है, ठीक है। अब देखिए, यहाँ से इसको आपको पढ़ना है। Sometimes the grand of the left and the right do not seem to have any relationship with the lived experience of ordinary Indians. अब देखिए, इसमें ट्रिक क्या है। क्लोज टेस्ट, देखिए तीन चीजें ऐसी हैं SSC में, क्लोज टेस्ट, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और पैराजंबल। इनको यदि आप सक्सेसफुली करना चाहते हैं तो इसके लिए रीडिंग बहुत जरूरी है। देखिए, ये जो पैरा है पूरा, ये रीडिंग पर बेस्ड है और यहाँ पर ये जो है ये कीवर्ड्स हैं, ठीक है। तो यदि इनका मीनिंग आपको नहीं पता है तो आप इस पूरे क्लोज टेस्ट को शायद नहीं कर पाएंगे। देखिए, the left and the right, ये जो वर्ड्स हैं ये पॉलिटिक्स में चलते हैं, ठीक है। तो the left का मतलब क्या होता है? एक्चुअली फ्रेंच रिवोल्यूशन हुआ था, फ्रेंच रिवोल्यूशन के बारे में आपने पढ़ा होगा। तो फ्रेंच रिवोल्यूशन में एक्चुअली फ्रांस में जो पार्लियामेंट थी वहां पर जो लोग बैठते थे वो कुछ लोग पार्लियामेंट में लेफ्ट लेफ्ट साइड बैठते थे और कुछ लोग राइट साइड में बैठते थे। तो लेफ्ट साइड में ऐसे लोग बैठते थे जो सोशल इक्वलिटी को प्रमोट करते थे, समाजवाद को प्रमोट करते थे, जबकि राइट साइड में ऐसे लोग थे जो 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 ट्रेडिशनल मेथड्स चले आ रहे हैं, अमीर अमीर ही रहेंगे, गरीब गरीब ही रहेंगे, उस तरह की मेथडोलॉजी को वो प्रमोट करते थे। तो वहीं से ये ये वर्ड्स आए हैं, लेफ्ट और राइट। लेफ्ट विंग भी होता है, लेफ्ट विंग राइट विंग। तो ये पॉलिटिक्स में ये वर्ड्स चलते हैं। तो यदि इनका मीनिंग आपको नहीं पता या या इनका आपको आइडिया नहीं है तो इस तरह के पैरा को आप नहीं कर पाएंगे। अब देखिए, समटाइम्स the grant, अब इसमें ऑप्शन क्या दिए हैं, हिस्ट्रीज दिया है, प्लॉट्स दिया है, वर्जन दिया है, नरेटिव्स दिया है। देखिए नीचे जो वर्ड्स हैं ये भी सिंपल नहीं है, ठीक है, और इनका मीनिंग भी आपको पता होना चाहिए। तो ये चीज भी आपको रीडिंग से ही आएगी। अब देखिए, नरेटिव्स का मतलब क्या है? नरेटिव्स का मतलब होता है क्लोजली रिलेटेड इवेंट्स जो होती हैं, एक आद, एक आम आदमी के जीवन में जो घटनाएं होती हैं जो आपस में कोरिलेटेड होती हैं, उनको हम नरेटिव्स बोलते हैं, ठीक है। तो देखिए, अब फिर से मैं पढ़ता हूं। समटाइम्स the grand, grand मतलब बहुत बड़ी, grand narratives of the left and the right do not seem to have any relationship with the lived और लिव्ड एक्सपीरियंस ऑफ ऑर्डिनरी इंडियन। ये तो सही है कि लेफ्ट की जो फिलॉसफी है और राइट की जो फिलॉसफी है वो ऑर्डिनरी लोगों के जो रियल एक्सपीरियंस उनसे मैच नहीं खाती।
ठीक है, तो इसमें हम नरेटिव्स वर्ड लगाएंगे, ग्रैंड नरेटिव्स। ठीक है, ग्रैंड नरेटिव्स का मतलब है कि जो इवेंट्स हैं, जो घटनाएं हैं, जो ऑर्डिनरी लोगों के बीच में जो होती हैं, ठीक है, sometimes the grand narratives of the left and the right do not seem to have any relationship. मतलब उनकी फिलॉसफी ज़्यादातर टाइम ऑर्डिनरी लोगों की जो एक्सपीरियंसेस है उनसे मैच नहीं करता है। ठीक है, लेफ्ट कुछ और बोलते हैं और राइट कुछ और बोलते हैं, और अक्सर ऐसा होता है। ठीक है, तो यहाँ पर नरेटिव वर्ड्स ही आप लगा पाएंगे, नरेटिव वर्ड्स ही सही होगा। अब देखिए हिस्ट्रीज का तो कोई सेंस ही नहीं है, ग्रैंड हिस्ट्रीज क्या मतलब होगा, ग्रैंड प्लॉट्स तो एक्चुअली सीन्स होते हैं, वर्जन्स तो ये किताबों में चलते हैं वर्जन्स, नरेटिव्स यहाँ पर सही होगा। ठीक है, तो ऐसे क्लोज टेस्ट एग्जामिनर देता है जिसमें स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है, कुछ ना कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं वहां पर कि जिनका मीनिंग आपको समझ में नहीं आएगा। अब देखिए, अब आपको यहां पर चूंकि लेफ्ट एंड राइट का मतलब समझ में आ गया है तो आगे का जो क्लोज टेस्ट है इसको आप आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, any relationship with the life experience of ordinary Indian for the past two decades, मतलब पिछले 20 सालों से the left has tried to expand social welfare programme the poor. अब देखिए ये तो सरल है, इसमें क्या आएगा, मतलब लेफ्ट ने सोशल वेलफेयर प्रोग्राम चलाए हैं क्योंकि लेफ्ट जो विंग है वो सोशल इक्वलिटी को प्रमोट करती है। ठीक है, तो left has try to expand social welfare programmes, यहाँ पे क्या आएगा, फॉर द पुअर, चूंकि पुअर दिया है तो फॉर द पुअर ही इसमें हम लगा सकते हैं, for the poor in the country by highlighting the growing between the rich and the poor. देखिए लेफ्ट विंग क्या करता है, left wing social equality programmes को प्रमोट करता है। किस तरीके से प्रमोट करता है, वो हाईलाइट करता है। हाईलाइट क्या करता है, ग्रोइंग, क्या चीज ग्रो कर रही है रिच एंड पुअर के बीच में, रिच एंड पुअर के बीच में क्या चीज को वो हाईलाइट करता है, रिच एंड पुअर के बीच में जो असमानताएं हैं उनको वो हाईलाइट करता है लेफ्ट विंग। ठीक है, अब यहां पर देखिए क्या वर्ड दिए, यहां पर केवल दो ही वर्ड आ सकते हैं, एक तो है डिसिमिलरिटी और एक होता है डिस्पैरिटी। तो इन दोनों में से एक वर्ड आएगा, क्योंकि डिस्क्रिपेंसी का क्या मतलब है, देखिए डिस्क्रिपेंसी का मतलब मैं बता रहा हूं आपको, कोई भी कोई भी कोई भी मिसमैच हो रहा है कहीं पर, कोई भी असंगति है। अब देखिए यहीं से आपको, आपने सुना होगा कि क्लोज टेस्ट और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करने के लिए रीडिंग बहुत जरूरी है, यहीं से आपको कॉन्टेक्स्ट का पता पड़ेगा। देखिए इस कॉन्टेक्स्ट में डिस्क्रिपेंसी वर्ड नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि डिस्क्रिपेंसी वर्ड का मतलब होता है असंगत। जैसे कोई कोई एक डॉक्यूमेंट है, उसमें कहीं पर कुछ लिखा है, कहीं पर कुछ लिखा है, ठीक है, तो उस सेंस में हम डिस्क्रिपेंसी डिस्क्रिपेंसी वर्ड को यूज करते हैं। डिसिमिलरिटी वर्ड को हम कब यूज करते हैं, फिजिकल कोई कोई चीजें हैं, दो चीजें हैं जिनका शेप एंड साइज अलग अलग है, फिजिकल सेंस में हम डिसिमिलरिटी को यूज करते हैं। डिस्पैरिटी का मतलब होता है ग्रेट डिफरेंस, और यहां पर ग्रेट डिफरेंस की ही बात हो रही है, यानी असमानता की बात हो रही है, तो यहां पर डिस्पैरिटी वर्ड आएगा। डिसइल्यूजन का मतलब हो जाता है कि एक भ्रम जो होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं डिसइल्यूजन। तो डिस्पैरिटी वर्ड यहाँ पर आएगा। आप देख सकते हैं कि क्लोज टेस्ट ये, ये काफी ट्रिकी क्लोज टेस्ट है और CHSL एग्जाम में 2017 में ये पूछा गया है, ये सरल नहीं है, ठीक है, इसको करना इतना आसान नहीं है। तो ऐसे ही क्लोज टेस्ट आपसे टीयर 1 में और सीजीएल में पूछे जाएंगे, ठीक है। Between the rich and the poor, the right on the other hand, देखिए यहाँ पर एक्चुअली, यहाँ पर हम ये बता रहे हैं कि लेफ्ट क्या काम करता है, क्या सोचता है, क्या उसकी फिलॉसफी होती है, राइट क्या काम करता है। तो पहले यहाँ पर पूरा लेफ्ट का, लेफ्ट की फिलॉसफी को यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन कर दिया। अब राइट के बारे में बता रहे हैं। The right on the other hand points to the, points to the growing, growing of politically driven welfare policies. Right क्या करता है? राइट केवल अपना मतलब साधता है और जिनमें ऐसी पॉलिसीज को वो एक्सपेंड करता है, सपोर्ट करता है जिसमें उनका भला है। यही उसका मतलब है पॉलिटिकली ड्रिवन। वो सोशली ड्रिवन नहीं है, पॉलिटिकली ड्रिवन है, ठीक है। Points to the growing, growing क्या होगा? ग्रोइंग, यहां पर हम पेन तो लगा नहीं सकते, मैटर लगा नहीं सकते, इशू लगा नहीं सकते, ग्रोइंग बर्डन लगा सकते हैं। Points to the growing burden of politically driven welfare scheme. Right ये बोलता है कि ऐसी वेलफेयर पॉलिसीज को वो प्रमोट करना चाहता है जिनमें उसका पॉलिटिकल इंटरेस्ट हो और उस पर वो एम्फेसाइज, एम्फेसाइज करता है। And emphasize the need for economic growth to, to poverty and improve the life of the poor. तो राइट विंग भी हालांकि गरीबी को हटाना चाहता है, लेकिन वो ऐसी, ऐसी पॉलिसीज को प्रमोट करना चाहता है जिसमें उसका पॉलिटिकल इंटरेस्ट हो। अब देखिए यहां पर भी फिफ्थ में भी देखिए आप, फिफ्थ में भी ये जो वर्ड्स दिए हैं ये सरल वर्ड्स नहीं है। एजिटेट मतलब किसी को क्रोधित करना, एलिविएट मतलब कम करना। तो यहां पर जो सही वर्ड होगा, एग्रावेट का मतलब बद से बदतर कर देना, ठीक है, डिप्रेस। तो यहां पर एलिविएट वर्ड यहां पर सही होगा। एलिविएट का मतलब होता है कि गरीबी को या किसी प्रॉब्लम को कम करना, तो यहां पर एलिविएट हम लगाएंगे, ठीक है। फोर्थ में हम ग्रोइंग बर्डन, बर्डन लगाएंगे, growing burden of politically driven welfare policies and emphasize the need for economic growth. तो आप देख सकते हैं कि क्लोज टेस्ट इतना सरल नहीं है और सेम ऐसा ही क्लोज टेस्ट पूछा जाएगा, बिल्कुल सरल क्लोज टेस्ट नहीं आएगा। और सीजीएल में तो इससे भी टफ, अ, क्लोज टेस्ट पूछे जा सकते हैं आपसे। तो यहाँ पर ये मैंने एक क्लोज टेस्ट को एक्सप्लेन किया है, आई होप आपको ये पसंद आया होगा। और मेरे सभी वीडियो क्लासेस आप देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, करके कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसा लगा आपको ये क्लोज टेस्ट का एक्सप्लेनेशन। और यदि फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। तो इस वीडियो क्लास में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में। Thank you.